तो अब खबर Bhilwara से है। Bhilwara के जहाजपुर में दो दिन हुई बारिश के बाद आज सुबह से ही घना कोहरा छाया हुआ है। घने कोहरे के चलते वाहनों की रफ्तार थम गई तो वहीं कोहरे के कारण विजिबिलिटी भी कम हो गई है। तस्वीरें आप तक पहुंचा रहे हैं। लगातार सर्दी का सितम जारी है और इसके साथ ही मौसम विभाग की माने तो आने वाले समय में रिकॉर्ड सर्दी हो सकती है। नए साल के मौके पर रिकॉर्ड सर्दी दर्ज की जा सकती है। लगातार मौसम का सितम जारी है और इसके साथ ही कोहरे की घनी चादर देखने को मिली है तो वहीं बारिश का अनुमान भी लगाया जा रहा है। आने वाले समय में ठंड बढ़ने के पूरे आसार हैं। चारों तरफ घना कोहरा छाया हुआ है। इसके साथ ही विजिबिलिटी कम हो गई है, जिसके चलते वाहन चालकों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी के चलते मैदानी इलाकों में ठंड बढ़ने के पूरे आसार बताए जा रहे थे और इसी कड़ी में अब बर्फबारी के बाद मैदानी इलाकों में ठंड बढ़ती जा रही है। मौसम विभाग की माने तो आने वाले समय में ये ठंड और भी बढ़ सकती है।